हैलो दोस्तों, इस धरती पर जिसका भी जन्म हुआ है उसकी मृत्यु जरूरी है, चाहे वो इंसान हो, जानवर हो या खुद भगवान भी हो। अगर मनुष्य जन्म लिया है तो उसकी मौत निश्चित है। व्यक्ति के जीवन में वह लोगों से लड़ाइयाँ करता है, नाराज़गी करता है और दुख भरा जीवन गुजारता है। यह मेरा है अहम में रहता है, परंतु आज मरने वाले व्यक्ति से कुछ सीख मिलती है जिनके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। मरते हुए व्यक्ति से मिलने वाली सीखें। नंबर वन, जो है अभी है, आगे क्या होगा इस पर किसी का बस नहीं है। जो है अभी है, वर्तमान में ही है, सबको जीना चाहिए। इस सीख से यह मिलता है कि आगे की न सोचकर वर्तमान को जिया जाए, क्योंकि कब अपनी मृत्यु हो जाएगी अगले पल का कोई पता नहीं होता है। नंबर टू, आवारी। आपके जीवन में जो चीज़ें हैं उसके लिए आभारी रहे, क्योंकि ऐसे कई लोग हैं जिनके लिए आपके पास मौजूद चीज़ें पाना सपना बस है। नंबर थ्री, नौकरी या परिवार। नौकरी ज़रूरी है ताकि पैसे कमा सके और भौतिक चीज़ों का सुख पा सके। यह न भूले कि असली दौलत आपका परिवार ही होता है। आजकल के दौर में व्यक्ति पैसा कमाने और घर परिवार चलाने के टेंशन में इतना खो जाता है कि वह जीना ही भूल जाता है। नफरत में न जीना। ज़िंदगी भर किसी के साथ नफरत भरा रिश्ता रखा, आप सिर्फ और सिर्फ खुद को, खुद की ज़िंदगी को कड़वाहट से भर देते हैं। माफ़ी दे और आगे बढ़ जाए। ऐसी यह सिखाती है कि ज़िंदगी में आप लोगों ने आपके साथ भले ही बुरा करा हो, पर आप उनकी बातों को दिल में लेकर न बैठे। इससे आप का समय व्यर्थ होगा और आप सारे दिन भर स्ट्रेस में रहेंगे। लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे या सोचेंगे, ज़िंदगी इसके अनुसार जीना उसे बर्बाद करने जैसा है। लोगों से आपको मतलब नहीं रखना है, वो आपके मुंह पे कुछ नहीं कहेंगे, सिर्फ पीठ पीछे ही बातें करते रहेंगे, जिनसे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। खुद से प्यार, अपने आप से प्यार करना सीखे, ऐसा होगा तभी आप सही मायने में खुशी पा सकेंगे। खुद के लिए जीना, अपनों के लिए सब कुछ करें लेकिन खुद के लिए जीना न भूले। ऐसा नहीं किया जा, नहीं किया तो ज़िंदगी के आखिरी पल में पछतावा ज़रूर होगा। जब व्यक्ति का अंत समय करीब होता है तो वह यही सोचता है कि मैंने अपने लिए तो समय निकाला ही नहीं, वह अपने परिवार के चक्कर में, उसे पालन पोषण करने, सबको खुश रखने के चक्कर में दिन रात मेहनत करता और पसीने में तरबतर हो जाता, और आज उसका अंतिम समय आया है तो उसे इन बातों का बोध हो, हो रहा है।